हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम आपके लिए लाए हैं gobhi ke fare banane ki recipe. आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। ये हमने पतले पतले gobhi ke fare बनाए हैं और इनको हमने बिल्कुल भी सूखा नहीं बनाया है, गीले fare हैं ये और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और छोटे छोटे से fare बने हुए हैं और कैसे बनाए हैं मैंने, तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो गोभी ले ली थी, दो गोभी के फूल लिए हैं और यहाँ पर छोटे दो आलू मैंने छोटे छोटे काट लिए हैं और यहाँ पर दो प्याज ले लिया था छोटे छोटे, इनको भी काट लिए हैं। लहसुन की आठ दस कलियाँ हैं जो कि मैंने छील ली हैं और ये पाँच से छः हरी मिर्च मैंने छोटा छोटा काट लिया है, दो टमाटर लिए हैं। और अब हम सब्जी बनाएंगे। सबसे पहले हम fare बनाने के लिए सब्जी बना लेते हैं। तो हम कढ़ाई को गैस पे रखेंगे और इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। आप चाहें तो रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा तब हम डालेंगे लहसुन और प्याज, इनको भून लेंगे। जब लहसुन और प्याज हमारा पकने लगेगा तब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च, जो हमने पाँच से छः हरी मिर्च काट के रखी थी। हमने यहाँ पर लाल मिर्च बहुत कम यूज़ किया है। अगर आप लाल मिर्च ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप हरी मिर्च कम कर देना दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्च को भी तेल में डाल दिया है और इसको भी फ्राई कर लेते हैं। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तभी हम इसमें सब्जियाँ डाल देंगे। तो कटी हुई सब्जियाँ हमने सब धुल कर साफ़ कर ली हैं और इसको अब हम डाल देंगे कढ़ाई में। और डालने के बाद हम इसको लगातार चला चला कर भूनते जाएंगे और भूनने के बाद हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वादानुसार भी डालिएगा, क्योंकि नमक हम पानी में भी डालेंगे, इसलिए नमक का थोड़ा ध्यान रखिएगा। और इसको जब चला देंगे अब हम इसमें नमक डालेंगे और यहाँ पर हम हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर हम आधा चम्मच लेंगे और लाल मिर्ची पाउडर भी हम लेंगे, थोड़ा डाल रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं डाले हैं, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि हरी मिर्ची मैंने ज़्यादा डाली है तो इसलिए लाल मिर्ची कम डालेंगे। आप अपने स्वाद अनुसार लाल मिर्ची भी घटा बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर हमने थोड़ा सा गरम मसाला ले लिया है और धनिया पाउडर हम डालेंगे डेढ़ चम्मच। तो डेढ़ चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है। इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे और इसको हम चलाएंगे चारों तरफ से, अच्छे से चला देंगे। मसाले जब अच्छे से सब्जी पे मिक्स हो जाएंगे तो हम इसके ऊपर से एक ढक्कन लगा देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए हम इसको ढककर पकाएंगे। पाँच से छः मिनट के बाद हम ढक्कन को उठाएंगे और एक बार सब्जी को फिर से चला देंगे। जो दो टमाटर हमने काट के रखे हैं वो टमाटर भी हम इसी सब्जी में डाल देंगे, क्योंकि सब्जी हमारी आधी पक चुकी है और टमाटर हम अब डाल देंगे तो हमारे टमाटर भी अच्छे से पक जाएंगे। तो टमाटर डालकर हमने ढक दिया है और चार से पाँच मिनट के बाद हम फिर से ढक्कन उठाएंगे और सब्जी को देखेंगे तो हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप हरा धनिया भी डाल दीजिए और सब्ज़ी को नीचे उतार लीजिए। सब्ज़ी जब आपकी ठंडी हो जाए तब आप फरे बनाने शुरू करिए। तो सब्ज़ी हमारी ठंडी हो चुकी है, हमने नीचे उतार भी लिया था और अब हम फरे बनाएँगे। तो यहाँ पर हमने आटा गूँथ लिया है। आटा हमने नॉर्मल आटा, जैसे हम आटा रोटी बनाते हैं वही आटा हमारा रेडी है बिल्कुल। इसमें हमने कुछ नहीं मिलाया है, बस रोटी की तरह ही आटा हमने गूँथ लिया है। और अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बनाएँगे। आप चाहें तो छोटी लोई से बना सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसको एक बड़ी रोटी बेल करके किसी ग्लास से या कटोरी या किसी ढक्कन से गोल गोल काट भी सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक साथ ही बड़ी रोटी बनाएँगे और उसको हम ग्लास की मदद से कट करेंगे। तो आपको बड़ी रोटी बनानी है और रोटी कितनी पतली बनाए बनानी है वो भी हम आपको बताएँगे कितनी पतली रोटी, क्योंकि फरे अगर मोटे हो जाते हैं तो खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, इसलिए फरे जब भी बनाइए थोड़ा पतले पतले बनाइए तो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमने बेल लिया है और अब हम इसको ग्लास की मदद से कट करेंगे तो हमारे फरे एक साइज़ के बनेंगे और ये खाने में और देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। जब हमारे फरे एक साइज़ के बनते हैं तो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं, तो इसलिए हम इसको एक साइज़ के ही बनाएँगे और ग्लास की मदद से हम छोटे-छोटे इसको काट लेंगे और काटने के बाद हम इसके अंदर स्टफिंग भरेंगे। तो अभी हम सारी लोइयाँ एक साथ जितनी रोटियाँ हमने कट करके रखी थी वो सारी हम निकाल लेते हैं और निकालने के बाद अब हम इसको भरेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा सा हम लेंगे, आधा चम्मच के करीब हम इसमें भरेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे, नहीं तो ये हमारे फरे जो हैं ये सब फूट जाएँगे। तो इसलिए हम थोड़ा सा कम भरेंगे और इसको अच्छे से बंद कर देंगे, क्योंकि फरे हमारे छोटे-छोटे से बन रहे हैं, इसलिए स्टफिंग भी हम थोड़ा कम ही भरेंगे, ज़्यादा भरने पर ये फट जाएँगे। तो आप बहुत ही आसानी से इसको दबा दीजिए धीरे-धीरे से, देखिए कितनी आसानी से ये दब जाते हैं। और एक-एक करके सारे फरे बनाकर तैयार कर लीजिए इसी तरह से जैसे मैंने बनाए हैं। आप बड़े भी बना सकती हैं, अगर आपको बड़े बनाना पसंद है तो आप बड़े भी बड़ी-बड़ी रोटी टाइप की आप बेल लीजिए, लोई से बेल लीजिए, ग्लास से कटिंग मत करिए, आप बेल बेल के ही भर सकती हैं। तो इसलिए यहाँ पर हमने ग्लास से काटा है तो हमारे फरे छोटे बने हैं। तो अब हम सब जितनी भी हमने रोटियाँ बना कर रखी हैं सबको हम फरे का आकार दे देंगे और गैस पर कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में हम फिर सरसों का तेल डालेंगे और सरसों का तेल डालने के बाद हम इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं ऐड करेंगे। यहाँ पर हम चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और यहाँ पर हम आधा चम्मच जीरा भी डाल देंगे। बहुत सारे लोग यहाँ पर सब्जियाँ भी ऐड कर देते हैं, अगर आपको सब्जी डालनी है तो आप थोड़ी सब्जी बचाकर इसमें डाल भी सकती हैं। और यहाँ पर हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा हम धनिया पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर भी डालेंगे। तो अभी हम तेल में लाल मिर्ची नहीं डालेंगे, नहीं तो छींकें आने शुरू हो जाएँगी, तो ये हम बाद में डालेंगे। और इसमें हम पानी मिला देंगे। पानी हमको उतना ही लेना है जितने हिसाब से हमको फरे बनाने हैं। बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेना है और ना बहुत ज़्यादा कम पानी लेना है। यहाँ हमने दो गिलास पानी ले लिया है और यहाँ पर अब हमने लाल मिर्ची पाउडर भी डाल दिया है। ये हमारा थोड़ा दरदरा पिसा हुआ लाल मिर्च है जो हमने डाला है और जब हमारे इस पानी में उबाल आ जाएगा तभी हम फरे बनाने शुरू कर करेंगे। इसमें हमने थोड़ा सा नमक भी ऐड किया है। नमक डालते समय का वीडियो शूट नहीं हो पाया है तो आप लोग नमक ज़रूर डाल दीजिएगा इस पानी में। एक एक करके जितने भी फरे बनाए हैं सारे हम इस पानी में डाल देंगे और डाल करके हम इसको ढक कर पकाएँगे। तो लगभग हमारे सारे फरे बनकर रेडी हो गए थे और हमने सबको डाल दिया है और ये हमारे फरे पकने भी शुरू हो गए हैं और बहुत तेज़ी से हम इसमें चलाएँगे नहीं, बहुत धीरे धीरे से ही हम चलाएँगे। वैसे भी हम इसको ढककर पका रहे हैं तो ये भाप से ही हमारे सारे फरे पक जा रहे हैं। तो हम आराम से चलाएँगे, बहुत तेज़ नहीं चलाएँगे, नहीं तो फरे बीच से फट जाएँगे। चलाने के बाद हम इसको ढक देंगे। ढकने के बाद हम दस मिनट, दस पंद्रह मिनट के बाद हम इसको फिर से ढक्कन हटाएँगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये फरे हमारे बनकर रेडी हो गए हैं, जो इसमें थोड़ा थोड़ा सा आपको ग्रेवी दिखाई दे रही है। ये अभी थोड़ी देर में ये ग्रेवी पूरी गाढ़ी हो जाएगी और फरे हमारे बिल्कुल मसालेदार बनकर तैयार होंगे। तो देख सकते हैं फरे हमारे ठंडे हो गए हैं और एक एक करके हमने दूसरे प्लेट में निकाल लिया है और अब आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे फरे बनकर रेडी हुए हैं। पतले पतले छोटे छोटे से फरे बनकर तैयार हैं। इस तरह से आप बनाइए फरे, बहुत टेस्टी लगेंगे। आप खाइए, बच्चों को खिलाइए। अगर कोई मेहमान आए तो आप मेहमानों को भी खिला सकती हैं। इस तरह से बनाइए और खिलाइए। रेसिपी हमारी कैसी लगी आपको हमें कमेंट करके भी बताइए और हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।